हम जानेंगे, हम हक से जानेंगे। आरटीआई जब से लागू हुआ है, यही आरटीआई का नारा है।
नमस्कार, Jaanne Ka Haq में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं संतोष चौधरी। Jaanne Ka Haq यानी देश का इकलौता ऐसा टेलीविजन कार्यक्रम जो है आपके लिए, आपके हक के लिए। हम अपने इस कार्यक्रम में सूचना अधिकार कानून से जुड़े मुद्दों पर बात करते हैं, पारदर्शिता की बात करते हैं। तो अगर आपको आरटीआई लगाने में कहीं कोई दिक्कत आ रही है या फिर सूचना अधिकार कानून से जुड़ी कोई समस्या है तो आप हमें फोन कर सकते हैं। हमारा फोन नंबर है दो तीन तीन आठ छः नौ चार सात। अगर आप दिल्ली के बाहर से फोन कर रहे हैं तो दिल्ली का एसटीडी कोड शून्य एक एक लगाना मत भूलिएगा। कहते हैं कि डॉक्टर और जो अस्पताल होते हैं वे विश्वास, उन पर बड़ा विश्वास होता है, भरोसा होता है, इसीलिए इंसान अपनों का इलाज कराने के लिए बिना किसी शर्त के वहां जाता है। लेकिन सूचना अधिकार कानून से जो आंकड़े सामने निकल के आए हैं वो काफी संवेदनशील हैं, काफी चौंकाने वाले हैं और इस पर जरूरत भी है कि उस पर चर्चा की जाए। दो आरटीआई लगती है, एक मुंबई से लगती है और मुंबई से जो आरटीआई लगती है उससे पता चलता है कि मुंबई में डेढ़ सौ प्रतिशत जो है सिजेरियन डिलीवरी के जो मामले हैं उनमें बढ़ोतरी हुई है। और इसमें सबसे ज्यादा कहीं ना कहीं जो प्राइवेट हॉस्पिटल हैं, प्राइवेट जो अस्पताल हैं, जो छोटे छोटे नर्सिंग होम हैं, उनकी संख्या उनमें जो सिजेरियन ऑपरेशन होते हैं वो ज्यादा होते हैं। एक दूसरी आरटीआई दिल्ली से लगती है। दिल्ली में पिछले साल लगभग तीन लाख चौहत्तर हजार से अधिक बच्चे पैदा हुए, जिसमें से चौवन प्रतिशत बच्चों का जो है जो सिजेरियन से वो पैदा हुए हैं। तो सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि आखिर ये मानसिकता क्यों बढ़ती जा रही है? क्या जरूरत है सिजेरियन ऑपरेशन की जरूरत है या मजबूरी बनती जा रही है? आज इसी विषय पर हम चर्चा करेंगे और इस विषय पर चर्चा करने के लिए तीन खास मेहमान आइए हम उनका परिचय करा दें। हमारे साथ डॉक्टर रेणु मिश्रा जी हैं, स्त्री रोग विशेषज्ञ हैं, सीताराम भारती रिसर्च इंस्टीट्यूट से जुड़ी हुई हैं। तो डॉक्टर साहब आपका स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। हमारे जो दूसरे खास मेहमान हैं वो है डॉक्टर डी आर राय, पूर्व सचिव हैं आईएमए के, और डॉक्टर साहब आपका भी स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। हमारे तीसरे जो मेहमान हैं मदन मोहन जैना साहब हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं और स्वास्थ्य को लेकर काफी कुछ काम करते रहते हैं। तो मदन मोहन जी आपका भी स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। मुंबई के आरटीआई से पता चला कि डेढ़ सौ प्रतिशत मामले सिजेरियन के जो ऑपरेशन होते हैं उसमें बढ़े हुए हैं और दिल्ली में भी ऐसा ही लगभग मामला सामने निकल गया है। सबसे पहले डॉक्टर साहब, डॉक्टर रेणु मिश्रा जी, मैं आपसे जानना चाहूंगा, आखिर ये आंकड़ों पर आप क्या कहना चाहेंगे? आखिर ये जरूरत है या मजबूरी है लोगों की?
देखिए, सिजेरियन सेक्शन सारी दुनिया में बढ़ रहे हैं और इसकी चर्चा सारी दुनिया में हो रही है कि क्यों सिजेरियन सेक्शन रेट इतने बढ़ रहे हैं। अगर आप डब्ल्यू एच ओ की वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का रिकमेंडेशन देखें तो 10 से 15 प्रतिशत ही प्रसव जो है, डिलीवरी जो है सिजेरियन से होनी चाहिए, जिसमें कि माँ और बच्चे का के स्वास्थ्य के लिए के फ़ायदा होता है।
जी।
अगर इससे ज़्यादा होती हैं तो भी उसका नुकसान है कहीं ना कहीं, और इससे कम होती हैं तो भी नुकसान है।
जी।
तो इसमें मैं कहूँगी कि वाकई ये है तो चिंता का विषय है कि हमारे शहरों में इतनी बढ़ रही है, और इसके बहुत सारे कारण हैं। इसके कारण कुछ मरीज़ के ऊपर भी निर्भर करते हैं और कुछ डॉक्टर के ऊपर भी करते हैं। जब मैं मरीज़ के ऊपर कहती हूँ तो मैं या मरीज़ नहीं होती एक्चुअली, ये तो गर्भ गर्भावस्था में महिलाएं होती हैं, हेल्दी महिलाएं होती हैं। तो इनकी अगर मैं कहूँ तो हमारे जो गाइडलाइंस थे कि कितने घंटे प्रसव में लगने चाहिए, वो भी अब पिछले कुछ सालों में सारे बदल गए हैं, क्योंकि उसमें ये निकल के आया कि जो अब स्त्रियां प्रसव में जाती हैं वो उम्र में ज़्यादा होती हैं, सिडेंट्री लाइफस्टाइल है, वज़न ज़्यादा होता है, फिजिकल काम नहीं करती।
बदल गए हैं,
गांव में आप देखिए कि जब फिजिकली इतना हार्ड वर्क करती हैं लेडीज़ तो ऐसे चलते फिरते प्रसव होते हैं, दो चार घंटे में बच्चे हो जाते हैं, जो कि हमारे यहाँ नहीं होते।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल
तो इन सब से हमारी गाइडलाइंस में बदलाव आया कि सब हर स्टेज जो लेबर का स्टेज है उसमें ज़्यादा समय लगता है नॉर्मल डिलीवरी के लिए।
बिल्कुल। डॉक्टर डी आर राय साहब,
साल पहले नहीं था। जो डॉक्टर साहब ने अभी जो बात कही है कि हमारी गृहणीय जो लेडीज थी घर में इतना काम करती थी, दिन भर काम करती थी, कभी भी उनको प्रसव के अंदर कोई तकलीफ नहीं होती थी। आज की सेडेंट्री लाइफ के अंदर देखिए लाइफ स्टाइल डिजीज इतनी ज़्यादा हो गई हैं, ओबेसिटी आज की तारीख में हमारे यहाँ मैक्सिमम हो चुकी है, डायबिटीज़ हमारे यहाँ हो चुकी है, हाइपरटेंशन हो चुका है, लेट मैरिज एक कारण है।
बिल्कुल।
लेडीज are they are, वो अपनी हेल्थ के लिए बहुत कॉन्शियस हैं और वो अपने फिगर के लिए बहुत कॉन्शियस हैं। इवन मैं आपको ऐसे एग्जाम्पल दे सकता हूं जहां पेरेंट्स उस लेडी के साथ आते हैं कि साहब हमने तो अपना मुहूर्त निकलवा लिया है, इतने बज के इतने मिनट के ऊपर हमको बच्चा की कराई चाहिए। अब आप बताइए डॉक्टर को कहां दोष दोगे?
लेकिन सर इनका प्रतिशत अभी भी बहुत कम है। ये सब वो लोग हैं जो एलिट वर्ग के लोग हैं जो अफोर्ड कर सकते हैं ऑपरेशन।
मैं आपके मैं और ये जो चीज
अभी भी गांव में ग्रामीण जो महिलाएं वो अफोर्ड नहीं कर सकती है, उनके परिवार के सदस्य अफोर्ड नहीं कर सकते हैं कि वो सिजेरियन ऑपरेशन कराएं।
संतोष जी आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। ये जो ये समस्या भी जो बढ़ रही है आज हमारी अर्बन सिटीज के अंदर, मेट्रो सिटीज के अंदर बढ़ रही है।
शहरों में ही बढ़ रही है, गांव में इतनी नहीं बढ़ रही।
विलेजेस के अंदर आज भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल के देखो वहां पे नर्सिंग होम नहीं है, वहां पे मैक्सिमम डिलीवरी 90% डिलीवरीज नॉर्मल होती है। लेकिन आप यहीं सिटी में आ जाओ, एक वर्किंग लेडी है, वो इतना इतना पेन को बियर नहीं कर सकती, वो कहती है डॉक्टर साहब मेरे को तो फ्री कर दो कैसे भी करके, तीन चार दिनों के अंदर एक हफ्ते की छुट्टी के बाद मैं अपना काम कर लूँ।
जी।
तो वो एक ऐसा बोझ बन गया है उनके ऊपर, और हर कोई अपने आप को चाहता है कि मेरा बच्चा इतने बज के इतने मिनट पे हो तो मेरा बड़ा ऑस्पिशियस चाइल्ड होगा।
ये तो शहर की बात होगी। मदन जी, मैं आपसे जानना चाहूंगा जो आरटीआई जो आंकड़े निकल के आपको क्या लगता है कि मतलब इतनी अधिक प्रतिशत की मात्रा में बढ़ोतरी हो जा रही, कहीं ना कहीं इस पर अंकुश लगाने की जरूरत है, क्योंकि ये लोग डॉक्टर हैं या फिर प्रशासन, अस्पताल प्रशासन, ये लोगों की मजबूरी का फायदा उठाते हैं।
आ, बिल्कुल। इस आरटीआई के आंकड़े के अलावा एक और आंकड़ा मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे अभी रिलीज हुआ है चार पाँच दिन पहले, एक हफ्ते पहले।
जी
उसके आंकड़े इसमें हर स्टेट में जाके स्टडी करते हैं। उनके जो आंकड़े कहते हैं कि जो सीजेरियन प्रसव हैं वो सरकारी अस्पतालों में पंद्रह परसेंट से घट के बारह परसेंट आ गए और प्राइवेट में सत्ताईस परसेंट से बढ़ के चालीस परसेंट हो गए।
चालीस परसेंट हो गए।
तो जो ट्रेंड दिखा रहा है कि सरकारी में घट रहा है, प्राइवेट में बढ़ रहा है, तो ये बताता है कि कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ तो है।
जी।
अगर एक सीजेरियन एक डिमांड होती है, एक ट्रेंड होता तो सरकारी में बढ़ना चाहिए था।
अच्छा, दूसरा इसका एक पहलू है, इस सब के बावजूद एक डाटा ये भी कहता है कि उसमें सारे स्टेट वाइज डाटा भी हैं। दिल्ली के जो सरकारी अस्पताल हैं वहाँ पे सीजेरियन करीब बीस परसेंट हैं। केरला में जो प्रसव होते हैं वहाँ पे करीब करीब सौ परसेंट प्रसव डॉक्टर की देखरेख में होते हैं, अस्पताल में होते हैं।
सौ परसेंट। जी।
तो वहाँ भी करीब तीस परसेंट प्रसव जो है जो सरकारी अस्पताल में है वो सीजेरियन हो रहे हैं। तो एक तो ये बात ट्रेंड ये आती है कि ज्यों ज्यों लोगों का लाइफस्टाइल बढ़ रहा है, ज्यों ज्यों लोगों के पास आर्थिक संपन्नता आ रही है और मेडिकल फैसिलिटी बढ़ रही है, इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी बढ़ रही है, तो सीजेरियन डिलीवरी भी साथ साथ बढ़ रही है। लेकिन हमारे देश में सबसे बड़ी जो समस्या है कि हमने इलाज कराया, हम चले गए, सरकार ने देखा कि इलाज हो गया, बात खत्म हो गई। इलाज के बाद उस इलाज का ऑडिट नहीं होता है। अगर ये व्यवस्था कर दी जाए कि इलाज के बाद इलाज का ऑडिट हो जाए तो ये देख में आ जाएगा कि भाई ये जो इसने या ये ऑपरेशन किया है या ये डिलीवरी की है सर्जरी से, ये ज़रूरी थी या नहीं थी, या ये सिर्फ सर्जरी के मामले में नहीं, हम जैसे देखते हैं कि बहुत सारी दवाएं होती हैं।
जी।
एक सर्वे कहता है कि छियासी परसेंट दवाएं डॉक्टर जो लिखते हैं वो बेमतलब की होती हैं और करीब अठहत्तर परसेंट जो टेस्ट होते हैं वो बिना वजह के होते हैं।
बेमतलब की होती है।
और बहुत सारे आप तो सर्जरी की बात करें, अगर आप बाईपास सर्जरी की, बहुत सारी बाईपास सर्जरी बेवजह की हो जाती हैं।
बिल्कुल।
आप स्टंट ज़बरदस्ती लगा दिए जाते हैं, कोई ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि स्टंट पे इतना अच्छा फ़ायदा होता है, हॉस्पिटल को भी फ़ायदा।
बिल्कुल।
आप तो अभी उसकी कीमतें तय कर दी गई हैं और बड़ा इसमें काफ़ी विरोध चल रहा है, काफ़ी चीज़ें चेंज हो रही हैं।
काफ़ी बदलाव आया है।
तो एक अगर ये एक बेस्ट व्यवस्था, एक सिस्टम होता है, ये ब्रिटेन में इस तरह का सिस्टम है, कई और कंट्री में, इलाज के बाद अगर डॉक्टर के इलाज का ऑडिट हो जाए, कोई सेपरेट एजेंसी बने कि भाई मरीज अपना पर्चा करा के आप वहाँ जमा करा दीजिए, उसके बाद ऑडिट होगा, कभी अगर उसमें गड़बड़ी होगी तो उसको डॉक्टर को कॉल किया जाएगा भाई आपने बिल्कुल।
चीज़ें सामने कॉल किया जाएगा, बिल्कुल। डॉक्टर रेणु जी, मैं आपसे जानना चाहूँगा, क्या सरकारी अस्पतालों में लोगों को ज़्यादा भरोसा है इस मामले में, सिजेरियन के मामले में? क्योंकि प्राइवेट अस्पतालों की स्थिति बहुत खराब है, परसेंटेज लगातार बढ़ोतरी हो रही है।
ये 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 कहना तो बड़ा मुश्किल है कि ये कहना बहुत मुश्किल है संतोष जी, क्यों जो क्लाइंटेल सरकारी हॉस्पिटल में जाती है वो प्राइवेट में नहीं जाती और जो प्राइवेट में जाती है वो सरकारी में नहीं जाती। प्राइवेट में भी लोगों के अपने अपने माइंडसेट हैं पेशेंट्स के, जैसे ने कहा कि आजकल बहुत सारी लड़कियां चाहती नहीं है नॉर्मल लेबर में जाना, नॉर्मल डिलीवरी में, तो वो वैसा अस्पताल देखते हैं।
बिल्कुल।
कुछ लोग वाकई आजकल में थोड़ी जागरूकता फिर से शुरू हुई है कि बहुत सारे पेशेंट्स हमारे हॉस्पिटल में स्पेशली आते हैं कह के कि हमें नॉर्मल डिलीवरी चाहिए, तो वो भी इंटरनेट पे देखते हैं कि कहाँ हमें नॉर्मल डिलीवरी की संभावना ज़्यादा है।
नॉर्मल चाहिए।
तो ये बात बिल्कुल सही है कि अगर सारे अस्पताल अपने आंकड़े नेट पे डालें हर महीने कि इतनी डिलीवरी हुई, उसमें इतने सिजेरियन हुए, और सिजेरियन में भी फिर आगे क्लासिफिकेशन होता है, एक नॉर्मल हेल्दी यंग लड़की है जो प्रसव में है और एक 40 साल की है, उसका ब्लड प्रेशर हाई है, उसको डायबिटीज़ है या उसको आईवीएफ से प्रेगनेंसी हो, आप दोनों की तुलना बराबर नहीं कर सकते।
बिल्कुल। तुलना बराबर नहीं कर सकते।
तो इसमें क्लासिफिकेशन के हिसाब से अगर आप सिजेरियन सेक्शन रेट डालें तो जो आपका एंड यूज़र है, कस्टमर है, पेशेंट है, वो देख सकता है कि आपके सिजेरियन आपके अस्पताल में क्या रेट है। क्या
रेट है। डॉक्टर साहब, डॉक्टर डी आर राय साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगा, जैसे रेणु जी ने एक अच्छा मुद्दा उठाया कि ऑनलाइन आंकड़े आने चाहिए, सभी अस्पतालों के आंकड़े आने चाहिए कि क्या उनका रेशियो है। आपको क्या लगता है इससे कम से कम पारदर्शिता बढ़ेगी, लोग पहले ही समझ देख लेंगे कि हाँ इस अस्पताल का ये स्टेटस है?
ये हम हम भी किसी कई लेवल के ऊपर ये बात कर चुके हैं, जो जिस प्रकार से जैना साहब ने बोला कि हमारी prescription auditing, operation auditing, delivery auditing ये ज़रूर होनी चाहिए। अगर मैं एक डिलीवरी कंडक्ट होने के बाद उसका डाटा देता हूं कि वाई इस इस लेडी की हमें सिजेरियन क्यों करना पड़ा, ये पांच कंडीशन ऐसी आ गई थी, अगर हम उसको और डिले करते तो फीटल डिस्ट्रेस में था, मदर डिस्ट्रेस में थी, ये था, मतलब सारी चीज़ें आ गई, तो कोई भी आदमी उसको अनजस्टिफाई नहीं कर पाएगा।
जी जी
लेकिन अगर सब कुछ नॉर्मल चल रहा है, बिल्कुल वो पेशेंट वो मतलब कहना चाहिए लेडी प्रसव की पेन को भी सह रही है, फिर अगर कोई डॉक्टर करता है तो वो एक गलत बात है, हम उसको कहीं एनकरेज नहीं करते हैं। लेकिन ये बात जरूर का ऑडिटिंग हो जाएगी तो एक पारदर्शिता उसके अंदर आ जाएगी। रहा सवाल प्रिस्क्रिप्शन का, जो हमारे कंट्री के अंदर मैक्सिमम है ओवर यूज ऑफ मेडिसिन, कोई इसके ऊपर कोई ऐसी बॉडी नहीं है जो उनको चैलेंज कर सके, जो कि बहुत ही गलत हो रहा है।
जी
आज हमारे के हमारे देश के अंदर ये ड्रग रेजिस्टेंस क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि इरेशनल यूज ऑफ मेडिसिन बहुत हो रही है, उसको कोई देखने वाला नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल
जो हम हमेशा कहते हैं, हम अपने आईएमए के लेवल ऊपर हर वक्त इसी बात की बात चर्चा कर रहे हैं कि हमारे को ऑडिटिंग रेगुलेशन होना चाहिए।
होना चाहिए। रेणु जी, मैं एक चीज़ और आपसे जानना चाहूँगा, क्या जो पढ़ी लिखी महिलाएं हैं वो लेबर पेन सहने की क्षमता धीरे धीरे कम होती जा रही है? ये जो तिथि की बात होती है, मुहूर्त की बात होती है कि इतने बजे का बजकर इतने मिनट पे हमें बच्चा चाहिए, तो इससे भी जो सीजन ऑपरेशन इनकी संख्या बढ़ी है?
जी, मुहूर्त वाली बात अलग है और पेन सहने की क्षमता की एक बात अलग है, दो अलग अलग बातें हैं। मुहूर्त वाले फिर भी मैं कहूँगी अभी भी बहुत ज़्यादा नहीं है, स्मॉल परसेंटेज ही है जो मुहूर्त निकाल के करते हैं।
कम कम लोग हैं।
लेकिन पेन से जो आजकल की महिलाएं घबराती हैं वो संख्या काफ़ी बढ़ती जा रही है पढ़ी लिखी महिलाओं में। तो उसमें काउंसलिंग का बहुत रोल है। अगर आप प्रेगनेंसी में शुरू से काउंसिल करें, अगर उसको बताया जाए उस पेशेंट को कि सिजेरियन के क्या नुकसान हैं और नॉर्मल डिलीवरी के क्या फ़ायदे हैं, तो उस नौ महीने में आप उसकी मनोस्थिति बदल सकते हैं और ये ये संभव है। हमने अपने हॉस्पिटल में पिछले साल में इस पे बहुत कार्य किया और हमने अपना 50 परसेंट से 20 परसेंट सिजेरियन सेक्शन रेट ले आए।
बिल्कुल
लेकिन इससे आपको नौ महीने उस पर उसके उसके माइंड पे उसके काम करना पड़ता है ताकि वो समझे कि मेरा किस में फ़ायदा है। अगर एंड यूज़र को समझ में आता है कि मेरा फ़ायदा इसमें है तो कहीं ना कहीं उसकी सोच बदलती है। और अगर आप उसको ये समझाएंगे नहीं तो ऑब्वियसली उसको आसान रास्ता दिखता है कि सिजेरियन करना।
मद, बिल्कुल मदन जी, मैं आपसे संक्षिप्त में जानना चाहूँगा कि अगर ऐसे मामले आते हैं और कोई अस्पताल से, अस्पताल प्रशासन से परेशान भी होता है, वो नॉर्मल चाहता है लेकिन सिजेरियन हो गया और बहुत बड़ा बड़ा बिल आ गया, उसकी शिकायत भी की जाती है, लेकिन अक्सर देखा जाता है कि ऐसी शिकायतों का कुछ होता नहीं।
देखिए, इसके लिए एक कोई ऐसे कानून तो हमारे देश में है नहीं, लेकिन एक क्लिनिकल एस्टेब्लिशमेंट एक्ट बनाया गया था कुछ साल पहले, पार्लियामेंट में पारित भी हो गया है।
जी बिल्कुल नहीं। जी जी।
लेकिन ये एक्ट ऐसा है कि इसको राज्यों को अडॉप्ट करना है, तो एक दो स्टेट ने इसे शायद अडॉप्ट किया है। इसमें सारा ये प्रोविज़न है कि आपको अपना डिस्प्ले करना होगा, क्या प्राइस है, क्या फीस है और अपना क्या अपनी एथिक्स है, और तमाम चीज़ें इसको डिस्प्ले करनी है।
तो स्टेट एक तो उसके नहीं आ रहे हैं। दूसरा एक क्या है कि एक एमसीआई ने एक डॉक्टरों के लिए आचार संहिता बनाई हुई है, उसमें वैसे तो हॉस्पिटल नहीं आते हैं, डॉक्टर आते हैं। उसमें है कि अगर कोई डॉक्टर अनएथिकल आचरण करता है, मान लो ओवर चार्जिंग करता है, अनावश्यक ट्रीटमेंट करता है, अनावश्यक दवाएं लिखता है, इस तरह की चीज़ें हैं, उसमें आप उसको शिकायत कर सकते हैं डॉक्टर की। उसमें अगर उस एमसीआई उसी आचार संहिता को ये लागू है लेकिन बहुत ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है, पालन नहीं होता, कोई ध्यान नहीं देता, कोई स्पेशल कोई शिकायत करे इसमें तो उसमें कार्रवाई होती है, वैसे एमसीआई करती है।
पालन पालन नहीं होता उसका, ध्यान नहीं देता, कार्रवाई होती है।
देखिए मदन जी, एक बात मैं कहूँगी,
हाँ हाँ
जी
ये हर तरह का प्रोफेशन है, लॉयर है, डॉक्टर है, सबके लिए आचार संहिता है, तो सबके लिए,
बिल्कुल बिल्कुल हाँ, हमारे लिए भी, मीडिया के लिए भी है।
डॉक्टर के लिए बहुत ज़्यादा है।
मीडिया के लिए भी है।
बिल्कुल।
तो जब तक आपका नहीं नहीं ज्यादा नहीं, मैं तो कह रही हूँ सबके
नहीं, ऐसा नहीं है डॉक्टर के लिए बहुत ज्यादा, लेकिन डॉक्टर के ऊपर जिम्मेदारी बहुत है।
नहीं, डॉक्टर के लिए मैं इसको प्रूव भी कर सकता हूँ, डॉक्टर के ऊपर
लिए है। मैं
हम्म
सारी बंदिशें
जी
नहीं, लेकिन मैं तो कह रही हूँ सबके लिए है, लेकिन अपने समाज में हमें समझना पड़ेगा कि हम एथिकल प्रैक्टिस करें, तो वो
डाली जा रही हैं, सबके लिए है। करे, मैंने कहा रेगुलेशन, सेल्फ
हाँ नहीं,
बिल्कुल सेल्फ
रेगुलेशन चाहिए।
इसके इसके
रेगुलेशन चाहिए।
बिल्कुल,
अलावा जो आपने एक सही बात कही कि एक जो पेशेंट को एक काउंसलिंग होनी चाहिए। काउंसलिंग हमारे हमारे यहाँ क्या होता है कि जब कोई मानसिक रोगी उसी मामले में काउंसलिंग की ज़रूरत समझी जाती है। एक मतलब प्रेगनेंसी हो गई या कोई और ऑपरेशन हो रहा है, उसमें बहुत ज़्यादा काउंसलिंग का भी कल्चर नहीं है।
काउंसलिंग की भी जरूरत है।
प्राइवेट अस्पताल थोड़ा थोड़ा शुरू कर रहे होंगे। तो इसमें जैसे एक जो फर्स्ट टाइम दुनिया में जो ट्रेंड है उसमें ये ट्रेंड कह रहे हैं कि जो फर्स्ट टाइम डिलीवरी जो होती है उसको सीजेरियन, उसमें नाइन्टी परसेंट सीजेरियन हो रही है अमेरिका में और ब्रिटेन का आपको देखो अगर डाटा तो फर्स्ट डिलीवरी नाइन्टी परसेंट तक वो
जी।
नहीं, नाइन्टी परसेंट तो बहुत ज़्यादा है।
मैं अब मैं अभी अभी तीनों मेहमानों को रोकना चाहूंगा।
नहीं नहीं,
अभी वक्त है एक छोटे से ब्रेक का।
फिफ्टी सिक्सटी परसेंट
ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो ये भी हम जानने की कोशिश करेंगे कि सीजेरियन ऑपरेशन के बाद क्या परेशानियां आती हैं और सबसे बड़ी बात क्या लोगों को जागरूक होने की जरूरत है, लोग जागरूक नहीं है, उन्हें काउंसलिंग होने की, काउंसलिंग करने की जरूरत है ताकि जो सीजेरियन ऑपरेशन के जो मामले हैं उन पर कहीं ना कहीं कमी आए। ब्रेक के बाद।
सुर्खियों की भीड़ में अहम खबरें, असल मुद्दे जो डालते हैं आपकी जिंदगी पर असर। दिन भर की हर बड़ी खबर का बेबाक विश्लेषण, सच, सटीक, संपूर्ण। न्यूज नाइट, सोमवार से शुक्रवार रात आठ से दस बजे, सिर्फ DD News पर।
ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है और आज हम चर्चा कर रहे हैं कि सूचना अधिकार कानून से दो आंकड़े सामने निकल के आए, एक दिल्ली से आंकड़ा सामने निकल के आया, एक मुंबई से निकल के आया और उसमें ये मोटा मोटा निकल के आया है कि जो सिजेरियन ऑपरेशन जो है, डिलीवरी के जो मामले हैं, उनकी जो प्रतिशत है, संख्या है, वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ी है पिछले कुछ वर्षों की अपेक्षा। डॉक्टर रेणु जी, मैं आपसे जानना चाहूँगा, अगर जच्चा बच्चा अगर सिजेरियन ऑपरेशन से होता है बच्चा तो बाद में क्या परेशानियां आती हैं? क्योंकि अक्सर ये कहा जाता है कि बाद में काफ़ी कुछ दिक्कतें आ जाती हैं, इन्फेक्शन होने की संभावना ज़्यादा रहती है जब कोई सिजेरियन ऑपरेशन होता है।
देखिए, सिजेरियन ऑपरेशन के कई पहलू हैं। पहली बात तो माँ अपने बच्चे को उसी समय लेके फीड नहीं कर सकती, क्योंकि उसको या तो एनेस्थीसिया का इफेक्ट है या उसको दर्द हो रहा है, तो वो बॉन्डिंग भी नहीं होती बच्चे के साथ इमीडिएटली। बहुत जगह तो बच्चा नर्सरी में रहता है एक दिन जब तक कि माँ इस हालत में नहीं होती कि बच्चे को संभाल पाए।
जी
दूसरी है मेडिकल प्रॉब्लम्स। मेडिकल प्रॉब्लम में एक तो इमीडिएट प्रॉब्लम, नॉर्मल डिलीवरी के बाद तो आपका कष्ट दूर हो गया सारा और आप ठीक है, और उसके बाद आपका कष्ट शुरू होता है क्योंकि वो इतना बड़ा जो कट है उस पर पेन होगा, आपको पेन किलर्स दिए जाएंगे। तो एक तो ये पेन की प्रॉब्लम है, ये तो इमीडिएट प्रॉब्लम है। दूसरी आपने कहा इन्फेक्शन की, इन्फेक्शन अच्छे हॉस्पिटल्स में रेट बहुत कम होता है, बट हाँ डेफिनेटली इन्फेक्शन का रिस्क तो होता ही है जो कट होता है उसमें।
बिल्कुल।
और उसके बाद है लॉन्ग टर्म समस्या। अगर पहला सिजेरियन होता है तो पहले प्रसव में हम किसी महिला को, चाहे अगर वो ठीक है उसका बच्चा और माँ, तो 24 घंटे 48 घंटे भी प्रसव में छोड़ सकते हैं, लेकिन एक बार जब उसके स्कार आ गया यूट्रस पे, अगले प्रेगनेंसी अगले लेबर में किसी की हिम्मत नहीं होती कि आप बहुत देर वेट करें, क्योंकि डर लगता है कहीं वो खुल ना जाए स्कार, तो इसलिए उसका सिजेरियन का रेट बढ़ जाता है नेक्स्ट का।
बहुत देर वेट कर सकें, जब खुल जाए।
बहुत सारे लोग तो चांस ही नहीं लेते नेक्स्ट का, नेक्स्ट सिजेरियन ही करते हैं, डॉक्टर भी नहीं करते डर के मारे कि कहीं कुछ हो ना जाए। क्योंकि हमारे यहाँ एक और भी चीज़ है समाज में, कॉम्प्लिकेशन की बिल्कुल एक्सेप्टेंस नहीं है।
बिल्कुल।
आजकल हमारे जो मरीज हैं वो हंड्रेड परसेंट गारंटी चाहते हैं, जो कि हम डॉक्टर इंसान ही है, डॉक्टर कोई कोई दैवी शक्ति तो है नहीं।
बिल्कुल कोई नहीं दे सकता। जी।
आप सब कुछ करते भी, अगर आप सर्जन हैं, आप सौ ऑपरेशन करेंगे तो किसी एक में कॉम्प्लिकेशन होगी, आप दुनिया के बेस्ट सर्जन हो, लेकिन हमारे एक्सेप्टेंस नहीं है।
बिल्कुल।
इस चक्कर में डॉक्टर बहुत सारे डर के मारे भी सिजेरियन कर देते हैं, जरा सा कुछ और सिजेरियन कर दिया।
सिजेरियन कर दिया। डॉक्टर अपनी अपनी भी जवाबदेही से बचने की कोशिश करते हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल
डियर डॉक्टर डियर राय साहब, मैं आपसे जानना चाहूंगा, हम मुहूर्त की बात छोड़ दें, हम समय तिथि की बात छोड़ दें, तो इन जो प्रतिशत बढ़े हैं इसके पीछे की वजह क्या देखते हैं? कहीं ना कहीं पैसा है, सिर्फ पैसे की वजह से कि सीजन ऑपरेशन होगा, पांच दिन पेशेंट हॉस्पिटल में रहेंगे, उसके चार्जेस, एक बिल बढ़ाने की बात है।
मैं इसको ज़्यादा इसको तवज्जो नहीं दे पाऊंगा क्योंकि ये ये चीज़ सिर्फ नहीं है, इसके अंदर सबसे बड़ा हमारी लाइफ स्टाइल का चेंज होना है। सिटीज़ के अंदर जो लाइफ स्टाइल है बिल्कुल चेंज हो चुकी है। लेडीज़ वर्किंग है, घर के अंदर उनके पास काम करने की जगह नहीं है, वो रेगुलरली डॉक्टर्स के पास रेगुलरली नौ महीने अपनी चेकअप भी नहीं करवा पाती हैं। एक बार उसको डॉक्टर ने date of expected date of delivery दे दी, एक आध बीच में चेकिंग करवाती हैं, उसके बाद नौवें महीने में जाकर वो एडमिट होती हैं। तब तक उसकी क्या कॉम्प्लिकेशन हो चुकी है इवन डॉक्टर को भी नहीं पता होता। और कुछ लेडीज इतनी पर्टिकुलर है कि वो सब कुछ छोड़ के अपना regular A N C checkup, antenatal checkup करवाती हैं। तो आपको उन दोनों को सेग्रीगेट करना पड़ेगा। मेजोरिटी आज की तारीख में भी है जो हेल्थ कॉन्शियस इतने नहीं है, कुछ है तो बहुत ज़्यादा है, कुछ है तो बिल्कुल नॉर्मल है,
बिल्कुल एक्सट्रीम्स हैं,
लेकिन सर पहले तो नॉर्मली बच्चे होते थे।
बहुत एक्सट्रीम पर है।
बहुत
जी
तो हमारा जो सबसे बड़ा दिक्कत आ रही है कि वहां पर पेशेंट नौवें महीने में पहुंचता है और उसके अंदर उसका ओवरवेट हो चुकी होती है, बॉडी बहुत वो हेफ्टी हो जाती है, बच्चा ट्रांसफर्स में है या उसका ब्रीच प्रेजेंटेशन है, कुछ नहीं देखा।
एक्सट्रीम्स हैं।
डॉक्टर उस वक्त कहता है भाई अब तुम्हारी तुम इस कंडीशन में आओ, हमें तो सिजेरियन करना पड़ेगा। उस वक्त डॉक्टर को ब्लेम ब्लेम जाता है सारा का।
मदन जी, आपका क्या कहना है? मेरा वही सवाल है कि अगर हम मुहूर्त को छोड़ दें, तिथि को छोड़ दें, समय को छोड़ दें,
आ, नहीं नहीं ये
मैं मुहूर्त की बात ही नहीं कर रहा।
तो क्या मामला है?
देखिए मामला साफ है, समस्या बढ़ रही है, पैसा एक वजह है उसकी, लेकिन सिर्फ पैसा एक वजह नहीं है कि ये हम मान के नहीं चलें कि हर अस्पताल सिर्फ पैसा कमाने के लिए सिजेरियन किया जा रहा है।
जी।
आ, दूसरी यह है कि जैसे जो एक नया वर्ग हमारा तैयार हुआ है, नौकरी पैसा लोग हैं, पैसे वाले लोग हैं, ये लोग हैं, तो ये थोड़ा सा मेंटल भी ये रहता है कि मानसिक एक दबाव रहता है कि फर्स्ट प्रेगनेंसी को लेके कि हमें भाई थोड़ा सा एक, आप आपके पास भी ऐसे पेशेंट आते होंगे जो सब कुछ फिट हैं ले, लेकिन लेकिन वो महिला मानसिक रूप से तैयार नहीं है नॉर्मल डिलीवरी के लिए, तो उस स्थिति में भी डॉक्टर को बल्कि उसके फिजिकल पैरामीटर सारे ठीक भी होंगे, अगर वो लड़की या वो लेडी मानसिक रूप से तैयार नहीं है नॉर्मल डिलीवरी के लिए तो वहाँ भी हो सकता है डॉक्टर को डिसीजन लेना पड़े, ठीक है भाई सर्जरी सिजेरियन ऑपरेशन का होना चाहिए।
सुरक्षा की भावना रहती है।
ये एक समस्या है। अब इस समस्या को कैसे निपटा जाए, इस पर काफ़ी बातें हुई, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ की तरफ से हुई। अभी जैसे बाल विकास मंत्री मेनका गांधी ने नड्डा जी को एक लेटर भी लिखा है कि आप ये समस्या बढ़ रही है, इसको थोड़ा ठीक कीजिए, और उन्होंने ये भी कहा है कि इसको ऑनलाइन कीजिए इनके डाटा।
बाल विकास मंत्रालय भी, हाँ।
लेकिन डाटा ऑनलाइन करने से भी क्या होगा, अगर एक बार सर्जरी हो जाएगी उसके बाद डाटा को ऑनलाइन कितना सही है कौन चेक करने जा रहा है। तो इसकी समस्या के लिए एक जरा ये ये प्रयास ये हो रहा है कि जो एक प्रधानमंत्री मातृत्व सुरक्षा योजना की जा रही है, इसमें प्राइवेट सेक्टर की मदद से उसमें प्राइवेट डॉक्टर को भी ऑन बोर्ड लाया गया है।
जी।
तो उसमें यह है कि महीने की नौ तारीख को जो गर्भवती महिलाएं हैं वो प्राइवेट डॉक्टर के पास जाएँ, वहाँ चेकअप कराएँ, और सरकार चाहती है कि प्राइवेट डॉक्टर जो है सरकारी इंस्टीट्यूशन में आ जाए ताकि वहाँ पर आके वो चेकअप करे और एक दोनों में एक ऐसा विश्वास बहाली का माहौल बने कि जो सरकार चाहती है कि भाई नॉर्मल डिलीवरी ज़्यादा हो, ये एक मतलब एक आपसी एक
जाए चेकअप कराएं।
नहीं, बहुत बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप।
प्रोग्राम हो रहा है। तो इसमें आगे आगे अभी काम शुरुआत की है अभी, तो ये
शुरुआत की।
हमने
अच्छा अच्छा आइडिया है।
डी आर साहब, आप कुछ कहना चाह रहे हैं?
हमने हमने ये जो अब जरा साहब ने बताया, हमने प्रधानमंत्री जी की इस योजना को हमने अडॉप्ट कर लिया है। हमने हमारी स्टेट ब्रांचेस को, लोकल ब्रांचेस को कहा है कि हर महीने की नौ तारीख को आप एंटीनेटल केयर फ्री सर्विसेज दीजिए लेडीज को जो आपके पास आती हैं, उनको फ्री सर्विसेज दीजिए।
और एक
मैं आपको एक और चीज बता दूं, जैसे पैसे की बात आई है, मैं कुछ डॉक्टरों के आपको नाम दे सकता हूं, अस्पतालों के नाम दे सकता हूं, जहां पे उन्होंने लिख के रखा है कि अगर आप सिजेरियन कराओ तो भी इतना खर्चा है और अगर आप नॉर्मल डिलीवरी कराओ तो भी इतना खर्चा है। तो पैसे वाला उससे तो
डॉक्टर
मैं इसमें, मैं
चला गया।
रेणु से भी मेरी बात भी हो रही थी इसी विषय
एक चीज़ इसमें और
एक और चीज
पर। हाँ
मैं मैं हाँ।
है, सेकंड चीज, कुछ लोगों ने यहां तक किया है कि अगर आपने बेबी गर्ल डिलीवर हुई तो हम आपसे सर्जरी उसका नॉर्मल डिलीवरी का पैसा भी चार्ज नहीं कर रहे।
बहुत जी डॉक्टर साहब
तो हमारे हर तरह के लोग हैं हमारे पास,
नहीं, इस पे मैं जोड़ना चाहूँगी, मैं कहूँगी कि योगदान हम एंटीनेटल केयर में दे, जैसे हर महीने की नौ, उससे सिजेरियन रेट कम नहीं होंगे।
बिल्कुल।
सिजेरियन रेट कम करने के लिए एक तो आपको इस बात को बहुत बड़े पैमाने पे चर्चा करनी पड़ेगी, समाज के लोगों को समझना पड़ेगा, इसको थोड़ा पॉपुलराइज करें कि सिजेरियन के क्या नुकसान है, नॉर्मल डिलीवरी के क्या फ़ायदे हैं।
क्या नुकसान, बिल्कुल।
दूसरे, मैं तो कहूँगी डॉक्टर्स को अगर पैसे की बात आती है तो इंसेंटिव दीजिए, आप नॉर्मल डिलीवरी की उनकी फीस बढ़ाइए, क्योंकि नॉर्मल डिलीवरी रात रात भर डॉक्टर बैठा रहता है और सिजेरियन तो एक घंटे में सिजेरियन किया और अपने घर गए जाके सोए।
जागना पड़ता है।
बिल्कुल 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 वही जवाबदेही की बात है। जवाबदेही, मैं तीनों मेहमानों से अपने लास्ट कमेंट जानना चाहूंगा कि हम बदलाव कैसे ला सकते हैं। ये जो प्रतिशत के मामले जो बढ़ रहे हैं, जो सिजेरियन ऑपरेशन के मामले बढ़ रहे हैं, ये सुखद संकेत तो नहीं है, अच्छी बात तो नहीं, हम इस पर अंकुश कैसे लगा सकते हैं? डॉक्टर डी आर साहब।
देखिए, <clears throat> डिलीवरी एक नॉर्मल प्रोसेस है लाइफ का। जब तक हम अपने अपनी पॉपुलेशन को ये नहीं समझा पाएंगे कि ये प्रकृति का नियम है और ये हर एक के साथ होगा।
जी।
तो अगर वो अपने आप को इस तरह से ढाल लें कि मुझे नॉर्मल डिलीवरी करानी है, सेंसिटाइज अपने आप को हो जाएं, तो मैं सोचता हूं कि कई चीज़ें हम वहीं पर कम कर सकते हैं। कुछ चीज़ें हैं जो स्वास्थ्य की प्रेगनेंसी से पहले और प्रेगनेंसी के दौरान जिस प्रिकॉशंस को लेना चाहिए उसके ऊपर ज़्यादा तवज्जो दें ताकि वो हेल्थी चलती फिरती जाएं, तो हम जागरूक हो जाएंगे।
जागरूक रहें। मदन जी,
आ, मुझे लगता है कि एक तो प्रिस्क्रिप्शन ऑडिट और ट्रीटमेंट का ऑडिट प्लस एक व्यापक जागरूकता अभियान जिसमें डॉक्टर भी साथ दें और एक सरकार की तरफ से भी हो, वो चलाया जाना चाहिए इसके लिए, और वो कंटिन्यू होना चाहिए, नहीं कि एक हफ्ते चलाया उसके बाद बंद कर दिया, वो हमेशा होना चाहिए, वो चलता रहना चाहिए।
ठीक है, एक पहलू हो गया जी। डॉक्टर रजनी जी, मैं आपसे जानना चाहूंगा, अगर पहला बच्चा सिजेरियन हो गया तो क्या आगे जो बच्चे होंगे वो सिजेरियन ही होंगे? ये भी एक भ्रम है,
ज़रूरी नहीं है, ये ज़रूरी नहीं है। कुछ कारण, कुछ केसेस में ऐसा होता है कि दोबारा भी सिजेरियन होता है, लेकिन बहुत सारे परसेंटेज में दोबारा नॉर्मल डिलीवरी हो सकती है। सिर्फ यह है कि उसमें मॉनिटरिंग और ज़्यादा चाहिए और बहुत सारे लोग उसकी हिम्मत ही नहीं कर पाते हैं।
मॉनिटरिंग ज़्यादा चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों मेहमानों ने हमारे कार्यक्रम में शिरकत की थी। हम Jaanne Ka Haq में यह चर्चा कर रहे थे कि जो सूचना अधिकार कानून से जो आंकड़े निकल के आए हैं दिल्ली और मुंबई से, कि जो सिजेरियन ऑपरेशन के जो मामले हैं उनमें डेढ़ सौ प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई अकेले मुंबई शहर में। ऐसे ही आंकड़े दिल्ली के भी हैं। कमोबेश शहरों के जो आंकड़े हैं वो ज़्यादा हैं और इसमें प्राइवेट जो अस्पताल हैं उनकी भूमिका बहुत है, जो छोटे नर्सिंग होम है उनकी भूमिका बहुत है। लेकिन सबसे खुशी की बात यह है कि जो सरकारी अस्पताल है उसमें उनके जो आंकड़ों को देखें तो वहाँ पर अभी भी जो है नॉर्मल नॉर्मल ऑपरेशन से ही बच्चे होते हैं और जो सामान्य प्रसव से ही बच्चे वहाँ होते हैं। लेकिन जो प्राइवेट अस्पताल है उनकी स्थिति बेहद खराब है। तो आपको हमारा कार्यक्रम कैसा लगा हमें ज़रूर लिखिएगा। हमारा पता है Jaanne Ka Haq, कमरा नंबर दो सौ छब्बीस, कॉपरनिकस मार्ग, मंडी हाउस, नई दिल्ली एक एक शून्य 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 एक। आप हमें फ़ोन भी कर सकते हैं। हमारा फ़ोन नंबर है दो तीन तीन आठ छः नौ चार सात। अगर आप दिल्ली के बाहर से फ़ोन करें तो दिल्ली का एसटीडी कोड शून्य एक एक लगाना मत भूलिएगा। आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।
हम जानेंगे, हम हक से जानेंगे। आरटीआई जब से लागू हुआ है, आरटीआई का नारा।